Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बच्चों के लिए एक egg की बहुत ही अच्छी रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर आप नॉनवेज खाते हैं, अपने बच्चे को देते हैं तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही अच्छी और बहुत ही आसान रेसिपी है, जो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा और आसानी से तैयार हो जाएगी और बहुत ही बच्चे के लिए हेल्दी रहेगी। बच्चे का वज़न भी इससे बढ़ेगा, बच्चे का माइंड डेवलपमेंट भी बहुत अच्छे से होगा और बच्चे की ग्रोथ भी अच्छी होगी। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। उम्मीद करती हूँ ये आपको पसंद आएगी। पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर नया है तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। इसके लिए मैंने एक egg लिया है। इस egg को अच्छे से फेंट लेना है। फॉक की हेल्प से मैं इसको फेंट रही हूँ और फिर इसमें चीज़ डाल लेना है। थोड़ी सी चीज़ मैंने डाली है इसमें और उसके बाद फिर मैं इसको भी अच्छे से फेंट ले रही हूँ। इसको थोड़ी देर अच्छे से फेंट लेना है जिसे अच्छे से मिक्स हो जाए और उसके बाद इसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर इसमें डाल देना है। और उसके बाद फ्राई पैन में मैं थोड़ा सा बटर डाल रही हूँ। इस बटर को अच्छे से मेल्ट हो जाने देना है और इसको पैन को मैं चला रही हूँ जिससे ये चारों तरफ से अच्छे से लग जाए। आप सभी को पता होगा कि अंडा बच्चों के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अब मैं इसको थोड़ा सा और फेंट के फिर इसमें मैं डाल रही हूँ पैन में। ये पूरा डाल देना है और आपको जो टेम्परेचर है वो थोड़ा नॉर्मल ही रखना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं रखना है। आपको लो फ्लेम पे ही इसको फ्राई करना है। अब इसको एक साइड पे मैं कुछ देर तक पकाऊंगी जिससे नीचे से अच्छे से धीरे-धीरे हो जाए और इसकी फ्लेम लो है जिससे ये जलेगा नहीं और अच्छे से ये नीचे से अब हो चुका। मैं इसको पलट रही हूँ। इसमें मैंने नमक नहीं डाला है। अगर आपका बच्चा एक साल से ऊपर का है तो आप इसमें नमक भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए नीचे से बिल्कुल धीमे धीमे ये सिक चुका है बहुत अच्छे से। और अब ये धीरे धीरे दूसरे साइड से भी मैं इसको सेक रही हूँ। थोड़ा सा प्रेस कर देना है जिससे कि ये अच्छे से नीचे से सेक जाए। इसी तरह से धीमी आंच पे ही आपको सेकना है। और ये बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी भी रहेगा और बहुत ही आसान सी रेसिपी है। देखिए बस कितनी आसानी से ये तैयार हो जाएगी। और अब ये धीरे-धीरे अच्छे से नीचे से भी सेक चुका है, अब ये तैयार हो चुका है। ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है, इसको अपने बच्चों को ज़रूर दीजिएगा, ज़रूर ट्राई करिएगा। ये रेसिपी आप अपने बच्चे को ज़रूर दीजिएगा। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर भी करिए और लाइक भी ज़रूर करिए।